स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल telly express में, जहां आपको मिलती है स्टार प्लस सुपरहिट सीरियल Yeh rishta kya kehlata hai से जुड़ी हुई सभी लेटेस्ट अपडेट्स, टॉप कंट्रोवर्सी सबसे पहले। वेल, दोस्तों, सीरियल में अब आने वाला है धमाकेदार मोड़, जब रिसेप्शन पार्टी में अभीरा की और अरमान की आ जाएगा yuvraj भेस बदलकर। जी हाँ, बिल्कुल सही सुना आपने, अभीरा अपने घर यानी पोद्दार खानदान के पास आ चुकी है। दादी सा, माँ सा, हर किसी के पैरों तले जमीन निकल गई कि आखिर हमारा जिम्मेदार होनहार बेटा अरमान ऐसी गलती कैसे कर सकता है। लेकिन अब आखिर क्या करें, अब बहू आई है तो उसे बहू की तरह स्वीकार करना ही होगा। इतना ही नहीं, अभीरा के घर में कदम रखते ही शुभ शगुन भी होने लगे। जो अब शगुन रूही ने आकर किया था, अभीरा ने उसे शुभ शगुनों में बदल दिया। जिसके बाद दादी साहब कहीं ना कहीं इस बात को लेकर राजी हो गई कि अभीरा को घर की बहू बनाया जाएगा। लेकिन दोस्तों, पोद्दार खानदान की बहू यानी कि उसका पूरा जीवन चार दीवारियों के अंदर ही रहेगा। वेल, ऐसे में दादी सा कहती हैं कि सब लोगों को बुलाओ, घर की बड़ी बहू का रिसेप्शन होगा। स्टेज पर अभीरा कलश लेकर, अपनी माँ का कलश लेकर, अस्थि कलश लेकर बैठी हुई होती है। तभी औरत के भेस में अचानक से एक महिला स्टेज पर चढ़ती है और एकदम से चाकू अभीरा की गर्दन पर रख देती है। उसके बाद अरमान जैसे ही अभीरा के पास जाता है तो घूंघट हटाती है वो औरत और वहां पे निकलता है और कोई नहीं बल्कि yuvraj। yuvraj जो मसूरी से पीछे पड़ा हुआ है अभीरा के, सबके सामने अभीरा की गर्दन पर चाकू रखकर उसको कहता है कि वो अब उसकी है, अभीरा को उसकी होना होगा। लेकिन दोस्तों, अरमान यहाँ पर अपनी अक्षरा मैम को दिया हुआ वादा निभाने की पूरी कोशिश करता है। वेल, दोस्तों, आप लोगों को क्या लगता है, क्या अस्थि कलश और अभीरा अक्षरा मैम को किए हुए अपने वादे को बचा पाएगा अरमान, या फिर yuvraj लेकर चला जाएगा अभीरा को? कमेंट करके हमें अपनी राय आप ज़रूर बताएं। साथ ही वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को याद से सब्सक्राइब कर लें।